नमस्कार साथियों, आयर्वेद में सिद्ध तेलों का बहुती महत्व है, उसमें से एक है सतावारी तेल, इस वीडियो के अंतरगत इस तेल की जानकारी इसको बनाने की वीधी तथा इसके फायतों के बारे में मैं आपको बताने का प्रयास करूँगा, वीडियो बहुती छो मात्रा में सतावार, खरेंटी की जड, गंग्रेन, साल परणी, प्रष्ट परणी, अरंड की जड, अश्वगंध, गोखुरू, बेल की जड, कास की जड, वजरदंती की जड लें, इन सभी को इनके कुल वजन से चोगुने जल में डाल कर ओटाएं, जब चोथाई जल रह जायता उसे उतार कर छान ले, अब उसमें एक लीटर तिल का तेल, एक लीटर गाय का दूद, एक लीटर सतावार का रस, तथा एक लीटर पानी मिला कर इन सभी प्रदार्तों को भली प्रकार मिला ले, इसके पश्चात सतावर, देवदारू, जटामासी, तगर, सफेद च प्रॉक्त मिट्रन में मिला कर कंडे की आँच में धीरे धीरे पका Eltern देल मात्र रह है तो उसे उतार कर छान ले यू सिद्ध को कि फिवा सताली आभरी तेल के नाम इस्त्रियों की योगनी शूल में सतावारी तेल की मालिस करने से स्रेष्ट लाव होता है पीलिया रोग में इस तेल की मालिस से स्रेष्ट लाव होता है जो पुरुस इस तेल की मालिस नित्य करता है उसकी पत्नी उसे अत्यंत प्यार करती है तता उसे वह अत्यंत पृत्ति के साथ भोग करता है जो इस्त्री इस तेल की मालीस अपने पेट एवं पेडू पर करती है उसे पुत्र संतती होने की अधिकाधिक संभावना रहती है सतावारी तेल की मालीस तिल्ली पर करने से वह अधिक सक्रिय हो जाती है तिल्ली का इस्थान पस्लिया जहां समाप्त होती है वहां बायक होने पर होता है सतावारी तेल प्रमय रोप पर भी हितकारी होता है सतावारी तेल की मालिस पेट पर करने से वायू निकल जाती है इसके प्रभाव से पेट का फूलना दूर हो जाता है जुआर होने की स्थिती में सतावारी तेल की मालिस करने से लाव होता है इसकी मालिस से सरीर के तापमान में कमी आती है कमर दर्द एवाम पीठ दर्द में इस तेल की मायस करना हिद कर होता है यह सबी जानकारी निरोग दुनिया प्रकासित चमतकारिक तेल फुस्तक से ली गई है यदि यह जानकारी आपको पसंद आईये और इस प्रकार तेलों की जानक्यारी आप और प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चेनल आयुर्वत के पन्नों से जुड़ें धन्यवाद वंदे मात्रम